Welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया टूर ऑफ इंग्लैंड के तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले की, जो खेला जाने वाला है 15 सितंबर को। 15 सितंबर को ये मुकाबला खेला जाएगा, मतलब आज के दिन थर्ड टी ट्वेंटी मैच होने वाला है। रात को 11 बजे से आप इस मैच को लाइव देख सकते हैं। मैच होगा ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में। तो कौन जीतेगा इस मुकाबले को? अभी तक दो मैचेस हुए हैं, एक मुकाबला ऑस्ट्रेलिया ने अपने नाम किया है तो दूसरा मुकाबला इंग्लैंड ने अपने नाम किया है। सीरीज लेवल हो चुकी है, वन वन से सीरीज लेवल हो चुकी है। अब जो ये मुकाबला होने वाला है मैच नंबर तीन, ये सीरीज डिसाइडर मुकाबला है। किसके खाते में जाने वाली है सीरीज? इंग्लैंड अपने घर में खेल रही है, ऑस्ट्रेलिया काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ खेल रही है। दोनों मैचेस में अच्छा स्कोर किया है, फर्स्ट मैच जीती है, सेकंड मैच हारी जरूर है लेकिन अच्छा स्कोर किया था। तो कौन जीतने वाला है इस मुकाबले को, बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले nine three eight nine seven double five four nine two ये मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप किसी भी मैच की कंफर्म रिपोर्ट चाहते हैं, आप हमारे साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं, तो आप हमको मैसेज कीजिए हमारे इस नंबर पर nine three eight nine seven double five four nine two. अगर आपके कोई भी किसी भी तरीके के लॉसेज हैं तो आपके लॉस को रिकवर कराया जाएगा, आपको अच्छे प्रॉफिट में लाया जाएगा। तो ये नंबर सेव करके रखिएगा। साथ ही साथ जिन लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, भैया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ऐसी ही वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमको फॉलो करना है वो करना है आपको Telegram पे। Telegram पे हमारे लिंक को ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब Telegram पे क्यों ज्वाइन करना है, देखिए Telegram पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते हैं। अभी यहाँ पे जो मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ ये मैच स्टार्ट होने से 12 घंटे 10 घंटे पहले आपको अपडेट कर रहा हूँ, लेकिन रनिंग मैच में क्या कंडीशंस हैं, रनिंग मैच में क्या अपडेट आएगा वो आएगा Telegram पे। उसका तुरंत वीडियो बनाकर तुरंत अपलोड नहीं किया जा सकता। तो Telegram को ज्वाइन करके रखिएगा, लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। चलिए वीडियो पे आते हैं, बात कर लेते हैं सबसे पहले हम प्लेइंग इलेवन की। Philip Salt, Will Jacks playing eleven में टॉप पे आएंगे। फिल सॉल्ट अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, Will Jacks form से जूझ रहे हैं। उसके बाद जॉर्डन कॉक्स की भी कोई खास फॉर्म लगी हुई नहीं है, लास्ट दो मैचेस में कोई अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। लियाम लिविंगस्टन लास्ट मैच अपने दम पे विन कराया है, 85 प्लस रन की पारी इन्होंने खेली है। उसके बाद जैकब बेथेल बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, सैम करन अच्छी फॉर्म में है, Jamie Overton, Brydon Carse, Adil Rashid, Saqib Mahmood, Ross Tipley. ये होने वाली है प्लेइंग इलेवन इंग्लैंड की। अब बात करें ऑस्ट्रेलिया की, Travis Head, Matthew Short काफ़ी अच्छी ओपनिंग के साथ उतरेंगे, Jake Fraser McGurk, Josh Inglis, Marcus Stoinis, Tim David, Cameron Green, Aaron Hardie, Cooper Connolly, Adam Zampa, Sean Abbott. Last match में इन्होंने अपनी प्रॉपर बॉलिंग नहीं खिलाई थी, जिसकी वजह से ये 190 प्लस के स्कोर को भी डिफेंड नहीं कर पाए। आठ नंबर तक कूपर कॉनली तक इनके पास बैट्समैन है। Aaron Hardie is not a proper bowler, Cameron Green is not proper bowler, Marcus Stoinis भी प्रॉपर बॉलर नहीं है, बैटिंग ऑलराउंडर है। तो इसी वजह से ये लोग अपना लास्ट का जो मुकाबला है हारे हैं। हो सकता है सीरीज डिसाइडर मैच है, जॉश हेजलवुड कमबैक करें और किसी और एक इंपॉर्टेंट बॉलर के रैली मेरेडिथ के साथ आए, तो टीम में कुछ चेंजेस ऑस्ट्रेलिया के देखने को मिल सकते हैं। आप बात करें अगर हम वेन्यू की, मैच खेला जाएगा the Emirates old Trafford में। यहाँ पे नाइन मैचेस अभी तक खेले गए हैं इंटरनेशनल टी ट्वेंटी के, जिसमें से तीन बार पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने मुकाबले जीते हैं, तो छह बार बाद में बैटिंग करने वाली टीमों ने मुकाबले जीते हैं। मतलब यहाँ पे सेकंड बैट की विनिंग जो नंबर्स हैं वो थोड़े से अच्छे हैं। 168 का यहाँ पे एवरेज स्कोर है, 198 बनाया ऑस्ट्रेलिया ने, 103 बनाया है ऑस्ट्रेलिया ने। बात करें पेस और स्पिन्स की, तो देखा गया लास्ट 10 मुकाबलों में उनसठ विकेट पेसर्स ने लिए हैं, छप्पन विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं। मतलब बॉलिंग फ्रेंडली जो है, मतलब पेसर्स और स्पिनर्स दोनों के लिए है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक डिपार्टमेंट को विकेट हेल्प करता है। अच्छी स्पिन कराई जाएगी तो पिच से हेल्प मिलेगी, अच्छी फास्ट अटैक कराया जाएगा तो पिच से हेल्प मिलने वाली है। बात करें टॉप बैटर्स की कि कौन से टॉप बैटर्स हो सकते हैं, तो Phil Salt, Liam Livingstone, Sam Curran आपको अच्छी बल्लेबाजी करते दिख सकते हैं। आदिल राशिद, सैम करन और रीस टिपली की तरफ से अच्छी बॉलिंग देखने को मिल सकती है। अब अगर बात की जाए ऑस्ट्रेलिया की साइड से, तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आपको Travis Head, Jake Fraser McGurk, Josh Inglis आपको अच्छी बैटिंग करते दिखेंगे। एडम जैम्पा, सीन एबॉट और आरोन हार्डी आपको अच्छी बॉलिंग करते नजर आएंगे। अगर जे एस हेजलवुड खेलते हैं तो बॉलिंग में आरोन हार्डी की जगह जे एस हेजलवुड का नाम आप डाल लीजिएगा। लास्ट दस मैच की बात करें तो इंग्लैंड लास्ट दस मुकाबलों में से छह मुकाबले जीती है, वहीं ऑस्ट्रेलिया दस में से सात मुकाबले जीती है, यानी कि दोनों की जो फॉर्म है वो काफ़ी अच्छी चल रही है। एवरेज स्कोर 140 के अराउंड देखा गया है, 139 के अराउंड देखा है इंग्लैंड का, 154 के अराउंड देखा गया ऑस्ट्रेलिया का। मतलब एवरेज स्कोर ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा अच्छा रहा है लास्ट दस मुकाबलों में। और हाईएस्ट स्कोर की बात करें 194 बनाया इंग्लैंड ने, अभी जो चेज किया था स्कोर 196 बनाया ऑस्ट्रेलिया ने। लोएस्ट की बात करें 50 इंग्लैंड के खाते में आता है तो चौहत्तर रन का लोएस्ट स्कोर जो है वो ऑस्ट्रेलिया के खाते में आता है। चलिए अब।
बात कर लेते हैं हेड टू हेड मुकाबलों की। 24 बार दोनों टीमें आमने सामने आई हैं और 24 में से दोनों टीमों ने 12-12 मुकाबले जीते हैं, यानी कि हेड टू हेड में दोनों ही टीमें एक दूसरे को बराबर नंबर से कंपटीशन दे रही हैं। एक सौ चौवन रन का एवरेज स्कोर इंग्लैंड का देखने को मिला है ऑस्ट्रेलिया के सामने। वहीं ऑस्ट्रेलिया का जो एवरेज स्कोर है वो 160 रन देखने को मिला है। मैक्सिमम स्कोर इंग्लैंड ने 221 बनाया ऑस्ट्रेलिया के सामने, ऑस्ट्रेलिया ने 248 बनाया। लोएस्ट इंग्लैंड ने 90 बनाया है तो ऑस्ट्रेलिया ने 79 बनाया है। यानी कि हेड टू हेड में आप कह सकते हैं कि दोनों के मुकाबले इक्वल हैं, विनिंग नंबर्स इक्वल हैं और दोनों ही एक दूसरे को अच्छी फाइट देती है। बात करें टॉस विनर मैच विनर की तो लास्ट के दो दो मैचेस हुए हैं, उनमें दो टॉस विनर रहा इंग्लैंड रहा है। इस बार हैवी चांसेस हैं ऑस्ट्रेलिया के टॉस जीतने के। मैच विनर की बात की जाए तो इस मैच का जो विनर है, ये जो सीरीज है मुझको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया अपने नाम करने वाली है। ऑस्ट्रेलिया अगर अच्छे बॉलर्स के साथ कमबैक करती है तो, सेम प्लेइंग इलेवन के साथ अगर ऑस्ट्रेलिया आती है तो ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग में मात खाएगा, फिर मुकाबला इंग्लैंड की तरफ झुक सकता है, क्योंकि सीरीज डिसाइडर मुकाबला है। मिशेल मार्श कमबैक कर सकता है और जॉश हेजलवुड वापस आ सकता है, तो ऑस्ट्रेलिया के खाते में मुकाबला जा रहा है। अगर सेम प्लेइंग इलेवन के साथ उतरते हैं तो मुकाबला टक्कर का हो जाएगा। फाइनल प्रेडिक्शन आपको देंगे हमारे Telegram चैनल पे, Telegram को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला है। Nine three eight nine seven double five four nine two number को सेव कर लीजिए, आपके बहुत काम आने वाला है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ।